अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, welcome back to my channel yummy kitchens. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ रमज़ानों में बनने वाले चने की रेसिपी और बहुत ही मज़े की बनते हैं और हेल्दी भी होता है। तो चलिए बिना देर किए हम इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक पैन ले लेंगे, इसमें डाल लेंगे ऑयल 1 चम्मच के करीब। ऑयल जब गर्म हो जाए तो अब इसमें हम डालेंगे ज़ीरा। तो ये देखिए हाफ़ टी स्पून के करीब मैंने ज़ीरा ऐड कर दिया है। और अब हम डालेंगे इसमें चना। तो मैंने इसको भिगो कर रख दिया था चने को रात में, और इस तरह से ये फूल जाएंगे, वो इसमें आप ऐड कर लीजिए। तो 1 कप के करीब मैंने इसमें चना ऐड कर लिया है। और अब डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और डालेंगे इसमें हम नमक। तो इन सारी चीज़ों को हम इसमें डाल लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और डाल लेंगे इसमें थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए हमें भून लेना है 5 मिनट के लिए। उसके बाद से इसमें ऐड करेंगे पानी। तो इतना पानी डालिएगा जिसमें ये चना गल जाए अच्छे से। इसको ढककर हम 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे गलने के लिए। और इधर हम कुछ कटिंग कर लेंगे चने में डालने के लिए। तो यहाँ पे मैं खीरा काट लूँगी, टमाटर ले लूँगी, टमाटर को कट कर लूँगी। बहुत ही मज़े का ये बनता है चना और बहुत ही हेल्दी होता है। रमज़ान में बनाकर खाइएगा ज़रूर, बहुत ही अच्छा लगता है। इस तरह से बनाने के बाद टमाटर कट कर लेंगे, एक प्याज ले लेंगे, हरी मिर्ची कट कर लेंगे और धनिया पत्ती कट कर लेंगे और नींबू को काट कर रख लेंगे। ये सारी तैयारी करने के बाद चने को चेक कर लेते हैं। ये देखिए चना हमारा अच्छे से सूख गया है। और इधर मेरे हस्बैंड भी मेरी हेल्प कर रहे थे, उनके हाथ में कट हो गया था तो मैंने मना किया कि आप मत करो, मैं कर लूँगी, लेकिन उन्होंने कहा नहीं मैं करूँगा, अफ्तार में साथ में बनाने में सवाब मिलता है। तो उन्होंने भी हेल्प की मेरी। तो चने को वही चला रहे थे। चने को अच्छे से सलाद में मिक्स करेंगे। सारे चने को हम जो हमने कटिंग करके रखा था उसमें मिक्स कर लेंगे। प्याज, टमाटर, खीरा, हरे मिर्च, धनिया की पत्ती में। और इसके ऊपर से हम डालेंगे नींबू, निचोड़ लेंगे।
और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखा कितनी फटाफट से हमारा ये चना चाट बन के रेडी हो गया है। बहुत ही मज़े का ये चना बनता है और बिल्कुल हेल्दी होता है, ना इसमें ज़्यादा मसाले होते हैं ना तेल होता है। बहुत ही हेल्दी होता है और बहुत ही लाजवाब टेस्टी होता है, ये चटपटा सा होता है। तो फ्रेंड I hope आप लोगों को ये चने की रेसिपी अच्छी लगी होगी। रमज़ान में बनाकर सबको खिलाइए, आप खुद भी खाइए, बहुत ही मज़े का लगता है। तो I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी होगी तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलती हो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए, फैमिली और फ्रेंड्स की केयर कीजिए, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।